नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, पिछले दो दिनों से हम सबका ध्यान पाकिस्तान पर था, लेकिन किसी ने भी इस तरफ ध्यान नहीं दिया कि इजराइल में क्या हो रहा है, क्योंकि पिछले 48 घंटों से इजराइल पर एक के बाद एक भयानक हमले किए जा रहे हैं और ये हमले इतने जबरदस्त हैं कि इजराइल का जो सबसे बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है वो भी पूरी तरीके से इन हमलों को नहीं रोक पा रहा है और इसी वजह से इजराइल में भारी नुकसान देखने को मिल रहा है। और इस हमलों से इजराइल की सेना भी बौखला गई है और उन्होंने भी एक के बाद एक धुआंधार हमले शुरू कर दिए हैं, जिस वजह से दोनों तरफ भारी जान माल का नुकसान देखने को मिल रहा है। और इस वीडियो में मैं आपको इस हमले की सारी कहानी डिटेल से बताने जा रहा हूं, किसने हमला किया और इजराइल का Iron Dome इन हमलों को पूरी तरीके से रोकने में विफल क्यों हो रहा है, इसका कारण भी आपको डिटेल से बताऊंगा। तो बहुत कुछ है इस वीडियो में जानने को, एंड तक वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, इस पूरे मामले की शुरुआत हुई थी अब से तीन दिन पहले। उस समय इजराइल को भनक लगी कि गाजा के अंदर जो आतंकी हैं वो कुछ बड़ा करने की फिराक में है, वहां पर अचानक से गतिविधियां बढ़ गई हैं। इसको लेकर इजराइल में एक हाई लेवल की बैठक भी हुई थी, लेकिन उसके बाद मामला शांत हो गया। लेकिन कल दोपहर अचानक से इजराइल के कई इलाकों में हवाई हमलों के सायरन शुरू हो गए। लोग अपने घर छोड़कर बंकरों में जा छुपे, क्योंकि बहुत ही भारी मात्रा में गाजा की तरफ से रॉकेट अटैक शुरू हो चुके थे इजराइल के ऊपर। और इजराइल का जो Iron Dome सिस्टम है, जिसे दुनिया का most reliable air defence system माना जाता है, और इजराइल की जान पिछले कई दशकों से ऐसे रॉकेट हमलों से ये बचाता आ रहा है, ये भी उन रॉकेट हमलों को रोकने में पूरी तरीके से कामयाब नहीं हो पा रहा था। अगर ये 10 को रोकता था तो 3-4 इजराइल की जमीन पर गिर रहे थे, जिससे कि लोगों को भारी जान माल का नुकसान शुरू हो गया। और कल दोपहर से शुरू हुए ये हमले अब तक जारी हैं। लगातार इजराइल के ऊपर एक के बाद एक रुक रुक कर आतंकी भारी मात्रा में रॉकेट फायर कर रहे हैं। वहीं इजराइल की सेना के लिए सबसे बड़ा सरदर्द ये है कि गाजा के आतंकी जब पहले ऐसे रॉकेट अटैक करते थे तो Iron Dome बड़ी आसानी से उन्हें रोक लेता था, लेकिन इस बार मुसीबत यह है कि जो आतंकी संगठन है वो भारी मात्रा में, यानी कि बैराज में रॉकेट फायर कर रहे हैं, मतलब कि एक साथ भारी मात्रा में रॉकेट छोड़ते हैं। हालांकि ये गाजा के आतंकी पहले भी ऐसा ही करते थे, बैराज में रॉकेट अटैक करते थे, लेकिन फिर भी Iron Dome इन्हें पहले रोक लेता था। अब क्यों नहीं रोक पा रहा? क्योंकि अब इनका बैराज बड़ा हो चुका है। उदाहरण के लिए हमले के शुरुआती 2-3 घंटों में ही आतंकियों ने एक साथ 400 से ज्यादा रॉकेट फायर कर दिए इजराइल की तरफ। अब जब इतने सारे रॉकेट एक साथ आए तो उनकी इंटेंसिटी को मैच नहीं कर पाया Iron Dome, और इसी वजह से बहुत सारे रॉकेट इजराइल के नागरिकों के घरों पर आकर गिरे, जिसमें भारी जान माल का नुकसान हो चुका है। और ये नुकसान अभी तक जारी है क्योंकि लगातार ये अटैक हुए ही चले जा रहे हैं। लेकिन क्या इजराइल इसे रोकने के लिए कुछ करेगा? तो देखिए, Iron Dome की सहायता के लिए इसराइल के पास एक और सबसे पावरफुल एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है, जिसका नाम है डेविड स्लिंग्स। ये इतना पावरफुल एयर डिफेंस सिस्टम है कि इसकी तुलना एस फोर हंड्रेड के साथ की जाती है। लेकिन दिक्कत यह है कि इसराइल ने इसे अभी तक बहुत ही कम संख्या में बनाया है और जितने भी बने हुए हैं, ये ज़्यादातर सीरिया वाली बॉर्डर के पास या फिर लेबनान वाली बॉर्डर के पास तैनात है। गाजा के आसपास इसे तैनात करने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि इसराइल को लगता था कि गाजा को संभालने के लिए Iron Dome काफ़ी है, डेविड स्लिंग कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा। मेनली इसे तो लड़ाकू विमान या बैलिस्टिक मिसाइल मारकर गिराने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अब Iron Dome से जब मामला संभाले नहीं संभल रहा तो बताया जा रहा है कि इजरायली सेना डेविड स्लिंग्स की तैनाती गाजा के आसपास बढ़ा सकती है और फुल मोड में उसे एक्टिव कर सकती है, जिसके बाद कोई भी रॉकेट इजराइल धरती पर नहीं लॉन्च हो पाएगा। लेकिन अब आपका सवाल होगा कि इन हमलों का जवाब क्या इसराइल ने दिया? तो बिल्कुल दिया और बहुत ही मजबूती के साथ दिया। दरअसल गाजा में जो रॉकेट फोर्स का यहाँ पर कमांडर था, उसे फ़िलहाल मारकर गिरा दिया गया है। एफ़ थर्टी फाइव लड़ाकू विमानों की सहायता से ये स्ट्राइक अंजाम दी गई और बताया जा रहा है कि इसराइल एक के बाद एक भीषण स्ट्राइक गाजा में कर रहा है और आने वाले समय में और भी बड़े आतंकियों के मारे जाने की खबरें आएगी। हालाँकि फ़िलहाल इस मामले पर यही अपडेट था। मैं इससे जुड़ी हुई सारी खबरें आपको लगातार देता रहूँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.